नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज हम लेकर के आए हैं वर्ग बारहवीं से My Grandmother's House. जी, यह पोएट्री है वर्ग बारह की, जिसका नाम है My Grandmother's House, मेरी दादी का घर, और इसको इंडो एंग्लियन पोएटेस कमला दास ने लिखा है। याद रखिएगा, आपकी परीक्षा में अब पूछता है कि कमला दास अमेरिकन पोएट हैं, आ, फ्रेंच पोएट हैं, इंडो एंग्लियन पोएट हैं या नॉन ऑफ these हैं, तो आपका जवाब होगा इंडो एंग्लियन पोएट। तो आइए कमला दास के बारे में जानते हैं। बच्चों, Kamala Das born in March, sorry, born on March 31, 1934। Kamala Das का जन्म 31 मार्च 1934 को हुआ था। Poet and short story writer, ये कवयित्री थी, एंड शॉर्ट स्टोरी राइटर, और ये लघु कथाओं की लेखिका भी थी। Has earned a respectable place in both English and Malayalam literature. कहने का मतलब है कि कमला दास, जिनका जन्म 31 मार्च 1914 को हुआ था, पोएट थी, शॉर्ट स्टोरी राइटर थी, and has earned a respectable place, और इन्होंने एक सम्मानित स्थान बनाया है। रेस्पेक्टेबल का मतलब सम्मानित, इन्होंने एक सम्मानित स्थान बनाया है in both English and Malayalam literature, यानी अंग्रेजी साहित्य, लिटरेचर का अर्थ होता है साहित्य, अंग्रेजी साहित्य और मलयालम साहित्य में इन्होंने सम्मानित स्थान प्राप्त किया है। Her autobiography published in 1976 created quite a stir, अर्थात हर अट-, हर ऑटोबायोग्राफी, इनकी जो आत्मकथा है ना, पब्लिश्ड इन 1976, जो 1976 में प्रकाशित हुई थी, क्रिएटेड क्वाइट अ स्टर, वह पुस्तक 1976 में प्रकाशित हुई थी, and created quite a stir, और बाजार में उसने हंगामा खड़ा कर दिया था और बाजार में उसने हलचल मचा दी थी। इनकी किस पुस्तक ने? इनकी आत्मकथा ने। In 1984 she was shortlisted for the Nobel Prize for literature. ये आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। 1984 में नोबेल प्राइज, साहित्य के नोबेल प्राइज के लिए इनके नाम को शॉर्टलिस्ट किया गया था, यानी बहुत सारे उम्मीदवारों में से कुछ उम्मीदवारों को पुरस्कार के लिए चुन लिया जाता था, तो इनको भी चुना गया था, शॉर्टलिस्ट किया गया था। यद्यपि इनको पुरस्कार नहीं मिला, लेकिन इनको 1984 में नोबेल प्राइज, लिटरेचर में नोबेल के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। आपसे पूछेगा कि किस इंडो एंग्लियन पोएटेस को नोबेल प्राइज के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, आप बताएंगे कमला दास को। और किस क्षेत्र में? तो लिटरेचर के क्षेत्र में। किस वर्ष में? तो 1984, 1984 में।
Her important volumes of verse, volume का मतलब होता है खंड या हिस्सा और वर्स का मतलब होता है पद या छंद। इनकी जो अंग्रेजी में जो पद या छंद का जो वॉल्यूम्स है ना, उनके कुछ नाम हैं, सुनिए। समर इन कोलकाता 1963 में इन्होंने लिखा था, साइरन्स 1964 में लिखा था, द डिसेंडेंट्स, डिसेंडेंट्स का मतलब होता है वंशज, द डिसेंडेंट्स इन्होंने 1967 में लिखा था, the old play house and other poems 1973 में लिखा था, द एनामेटल पोएम्स 1985 में लिखा था, only saint knows how to sing 1996 में लिखा था, एंड यस अल्लाह, कहीं कहीं या अल्लाह भी मिलता है, एंड यस अल्लाह ये 2001 में लिखा था। किसने? कमला दास ने। आई-, आइए इनके बारे में कुछ और जानते हैं। Kamala Das poetry is primarily autobiographical and her theme is love of a lonely heart. Kamala Das poetry, Kamala Das की जो कविता है ना, is primarily मुख्यतः ऑटोबायोग्राफिकल होती है, यानी, यानी आत्मजीवन से संबंधित होती है। ये स्वयं के बारे में ही कविताएं लिखती हैं। ये जो कविता आप My Grandmother's House पढ़ेंगे ना, ये भी इन्होंने स्वयं पे ही लिखा है। एंड हर थीम, और इनकी कविताओं का जो थीम होता है, जो विषय वस्तु होती है ना, वो होती है is love of a lonely heart. बच्चों लोनली हार्ट किसी के साथ न होने से जो व्यक्ति जब उदास हो जाता है ना, तो उसको लोनली बोलते हैं, यानी उदास हृदय का प्यार, उदास हृदय का प्यार इनकी कविताओं की थीम होती है। Love with never ending passion, never ending passion का मतलब होता है कभी न समाप्त होने वाली इच्छा, यानी यह उस प्यार की बात करती हैं जो कभी समाप्त नहीं होती है। लस्ट, लस्ट का मतलब होता है वासना, ये वासना के बारे में भी लिखती हैं। Greed and hunger that never satiate, satiate का मतलब होता है तृप्त होना, या ग्रीड यानी प्रेम की जो लालच है ना, एंड हंगर और प्रेम की जो भूख है, और ये चीज़ें जो है ना, प्रेम की जो भूख है, जो लालच है, जो वासना है, जो ये यौन संबंध है ना, that never ससिएट, इनसे कभी मन भरता नहीं है। तो ये सारी चीज़ें इनकी कविताओं की थीम हुआ करती हैं। She is known for sexual adventures in her writings. बच्चों कमला दास अपनी कविताओं में यौन कामोत्तेजना को भरती हैं, यौन कामोत्तेजना वाली कविताओं के कारण ये जानी जाती हैं। देखिए बार-बार यहाँ पे लव, लस्ट इत्यादि चीज़ें आ रही हैं, इसका एक कारण है। बच्चों कमला दास जब बहुत छोटी थी, इनकी माता की मृत्यु हो गई। माता की मृत्यु के पश्चात इनका, इनका पालन पोषण इनकी दादी ने किया, इसलिए इस कविता का नाम पड़ा है the Grandmother's House. इनको अपनी दादी से बेइंतहा मोहब्बत थी। अब ये कुछ बड़ी हुई तो कच्ची उम्र में ही इनकी शादी हो गई और इनकी शादी बहुत दिनों तक टिकी नहीं, इस कारण इनके जीवन में प्रेम का अभाव रहा। युवा अवस्था में इनके जीवन में प्रेम का अभाव रहा, इसलिए इनकी सारी कविताओं में ये प्रेम और प्रेम से संबंधित चीज़ों पे ही ये लिखा करती हैं। आगे पढ़ते हैं।
आगे लिखा हुआ है कि for her love hardly ever goes beyond sex and lust. मतलब कमला दास की नज़रों में love hardly goes beyond sex and lust, यानी यौन संबंध और वासना, इससे ज़्यादा प्यार कुछ होता नहीं है, ये मानती हैं Kamala Das. Which even reaches the point of nausea, कभी-कभी यह जो यौन आनंद है, कभी-कभी जो ये, ये वासना है ना, ये पहुंच जाती है on the point of nausea. कभी-कभी इससे जी मिचलने लगता है, कभी-कभी इससे मतलब इंसान को नफरत होने लगती है, मतलब उसकी इच्छा होती है कि इन सारी चीज़ों का त्याग कर दें। And is reborn again and again with new vigour, लेकिन फिर से ये जो प्रेम की चाहत होती है ना, या जो यौन आनंद की चाहत होती है, यह चाहत एक बार फिर से मनुष्य के दिल में और दिमाग में नई ऊर्जा के साथ जन्म लेती हैं। और इन सारी चीज़ों को कमला दास बहुत करीब से देखी हैं और अपनी कविताओं में इन सब का समावेश भी करती हैं। Kamala Das reveals a commendable mastery of phrase and control over rhythm. जब ये कविताएं लिखती हैं ना, she reveals a commendable, commendable का मतलब होता है बच्चों प्रशंसनीय या सराहनीय, यानी फ्रेज पे सराहनीय रूप से इनको अधिकार प्राप्त है, एंड कंट्रोल ओवर रिदम, और जो कविताओं का जो रिदम है ना, मतलब सुरताल, उस पे इनका बहुत ही ज़बरदस्त नियंत्रण है और फ्रेज पे इनको अधिकार प्राप्त है। The words are often painted and the rhythm is marvelously, almost feverishly alive. इनकी कविताओं में जो शब्द होते हैं ना, वो पेंटेड होते हैं, यानी उसमें एक नया रंग चढ़ा हुआ होता है, और जो सुर ताल लय होता है ना, मार्वलसली, मार्वलसली का मतलब था अद्भुत रूप से वो जीवंत होते हैं। तो आइए इस कविता में कमला दास क्या कह रही हैं इसको जानने की कोशिश करते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों। ये उस घर का वर्णन करती हैं जिस घर में ये अपनी दादी के साथ बचपन में बाल्यावस्था में रहती थी। ये कह रही हैं there is a house now far away, यानी एक घर है, there is a house, एक घर है, now far away, जो अब बहुत दूर है। फार अवे का मतलब होता है दूर। Where once I received love, यह उस घर को याद करती हैं जो अब बहुत दूर है। कमला दास उस घर को याद करती हैं जो अब बहुत दूर है। वेयर वंस, जहां कभी, वंस का मतलब होता है अतीत में कभी, जहां कभी I received love, आई का मतलब कमला नेहरू, कमला नेहरू कह रही हैं कि ये घर है जो बहुत दूर है, जहां कभी मुझ पे प्रेम की वर्षा होती थी, जहां कभी मुझे बहुत सारा प्यार मिलता था, मुझे बहुत सारा दुलार मिलता था, मुझे बहुत सारा स्नेह मिलता था, मुझ पर मेरी दादी प्रेम की वर्षा करती थी, स्नेह की वर्षा करती थी, मुझको बहुत दुलारती थी, मुझे बहुत चाहती थी। कमला दास कह रही हैं that woman died, लेकिन अब वह स्त्री अर्थात मेरी दादी अब नहीं रही, उनकी मृत्यु हो गई, यानी उस महिला की मृत्यु हो गई जो मुझ पे प्रेम की वर्षा करती थी, जो मुझे दिलो जान से चाहती थी, जो मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करती थी। The house withdrew into silence. Silence का मतलब होता है सन्नाटा, मौन, चुप्पी।
The house withdrew into silence, जिस घर में मैं अपनी दादी के साथ रहती थी, धमा चौकड़ी मचाती थी, दादी की मृत्यु के बाद the house withdrew into silence, अब घर में एकदम चुप्पी है, एकदम सन्नाटा है, अब घर में कोई रहता नहीं। स्नेक्स मूव्ड, अब घर में कोई रहता नहीं, वहाँ सांप रहते हैं, वहाँ कीड़े मकोड़े घूमते हैं। याद रखिएगा, आपसे पूछेगा कि अब घर में कौन सा कीड़ा घूमता है, आपका जवाब होगा सांप। The house withdrew into silence, घर में अब सन्नाटा है, मातमी सन्नाटा है, अब वहां पे कोई रहता नहीं। स्नेक्स मूव्ड, अब वहां पे कीड़े मकोड़े घूमते हैं, वहां पे सांप घूमते हैं। एमोंग बुक्स, अब वहां किताबों के बीच, चूंकि इनके घर में किताबों का भंडार था, किताबों के बीच, एमोंग बुक्स, एमोंग प्रेपोजिशन है, किताबों के बीच अब सांप घूमा करते हैं। I was then too young to read, और उस समय मैं टू यंग, बहुत कम उम्र की थी, मेरी आयु बहुत कम थी, इसलिए मैं किताबों को पढ़ नहीं पाती थी। And my blood turned cold like the moon, और जब मैं किताबों को देखती थी कि अरे वाह इतनी किताबें मुझे पढ़नी है ना, तब मेरे जिस्म का जो खून था, मेरे शरीर का जो खून था ना, टर्न्ड कोल्ड, एकदम ठंडा शीतल पड़ जाता था जैसे चांद। ये सिमिली का उदाहरण है बच्चों। ये कहती थी कि जब मैं किताबों को देखती थी ना, चूंकि मैं बहुत छोटी थी, किताबों को पढ़ पाने में असमर्थ थी, तो किताबों को जब मैं देखती थी ना, जब मैं किताबों को देखती थी तो मेरे शरीर का जो खून था ना, वह एकदम ठंडा पड़ जाता था। किसकी तरह? चांद की तरह शीतल हो जाता था। अब ये कह रही हैं कि अभी चूंकि कमला दास अब उस घर में रहती नहीं है, तो क्या कहती हैं सुनिए, how often I think of going, how often I think of going there, यानी कितनी बार मैं वहां जाने की सोचती हूं। इनका मन बार बार करता है कि अब दादी नहीं रही, लेकिन फिर भी मुझे उस घर पे एक बार जाना चाहिए, घर के हाल को देखना चाहिए। तो ये कहती हैं कि how often I think of going, कितनी बार मैं वहां जाने की सोचती हूं। To peer through blind eyes of windows, peer through का मतलब होता है से झांक के देखना। Peer through blind eyes of windows, यानी बंद खिड़कियों से मैं झांक करके ही सही अपनी दादी के घर को देखना चाहती हूं। और just listen to the frozen air, और साथ ही साथ मैं वहां फ्रोजन एयर, ठंडी हवा की संगीत को सुनना चाहती हूं। यानी जिस घर में मैं रहती थी उस घर की, उस घर को खिड़कियों से झांक करके ही देख लेना चाहती हूं। Just listen to the frozen air, frozen का मतलब ठंडा या जमा हुआ, मैं उस वहां के ठंडे वायु के संगीत को सुनना चाहती हूं। और इन वाइल्ड डिस्पेयर, और निराशा में, हताशा में, पिक एन आर्मफुल, ये जो वर्ड है ना आर्मफुल, बच्चों इस आर्मफुल का मतलब होता है दोनों हाथों से वहन की जा सकने वाली मात्रा, यानी आप अपने दोनों हाथों से जितनी वस्तु को उठा सकते हैं उसको आर्मफुल बोलेंगे। तो ये कह रही है कि निराशा में pick an armful of darkness to bring it here to lie, कह रही है पिक माने मतलब उठा लेना चाहती हूं, एन आर्मफुल ऑफ डार्कनेस, मैं अपने दोनों हाथों से जितनी डार्कनेस, डार्कनेस का मतलब होता है अंधेरा, यानी उस घर में अगर कुछ नहीं मिलेगा तो वहां जो अंधेरा है ना बरसों से, मैं उस अंधेरे को ही अपने दोनों हाथों से जितना उठा सकती हूं उतना उठाऊंगी। टू ब्रिंग it here, और उसको यहां पे लेकर के आऊंगी। टू लाई, और ला करके रख दूंगी। Behind my bedroom's door like a brooding dog, मैं अपने बेडरूम के दरवाजे के पीछे, यानी बिहाइंड my bedroom's door, यानी मैं अपनी दादी के घर के अंधेरे को ही दोनों हाथों से उठा करके अपने बेडरूम में, अपने शयन कक्ष में लेकर के आऊंगी और दरवाजे के पीछे रख दूंगी। लाइक ए ब्रूडिंग डॉग, जैसे एक कुत्ता, एक पालतू कुत्ता दिन भर किसी वस्तु की पहरेदारी करता है ना, ठीक उसी प्रकार से मैं उसकी पहरेदारी करूंगी। यानी उस अंधेरे में ही मैं अपनी दादी माँ को देखूंगी, उसके प्रेम को देखूंगी, उसके स्नेह को देखूंगी और उनकी समीपता को मैं महसूस करूंगी। You can't believe darling, अब चूंकि इनकी शादी हो चुकी है कमला दास की, तो ये अपने पति को संबोधित करते हुए कह रही है darling, you can't believe darling, पतिदेव you can't believe, आप विश्वास नहीं कर सकते हो, आप विश्वास नहीं कर सकते। Can you, क्या आप विश्वास कर सकते हो? That, that का मतलब हुआ कि I lived in such a house, कि मैं ऐसे घर में रहती थी, वाज प्राउड, जिस पे मुझे गर्व था, जिस पे मुझे अहंकार था, जिस पर मुझे अभिमान था, एंड लव्ड, और जिसको मैं दिल से चाहती थी, जिसको मैं बहुत प्रेम करती थी, जहां मुझ पे प्रेम की वर्षा होती थी, जहां मेरी दादी मुझसे बहुत दुलार करती थी, मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करती थी। तुम भरोसा नहीं करोगे, तुम विश्वास नहीं करोगे कि कभी मुझ पे भी प्रेम की वर्षा हुई है, तुम ये विश्वास नहीं करोगे कि मुझ पे भी स्नेह की वर्षा हुई है। ये अपने पति से कहती हैं। कौन? कमला दास। क्योंकि अब इनके जीवन में प्रेम का घोर अभाव है, अब इनके जीवन में स्नेह का घोर अभाव है, अब इनके जीवन में वो जो सहानुभूति है ना उसका घोर अभाव है। इसलिए क्या कहती हैं सुनिए, I who have lost my way and beg now at strangers doors to receive love at least in small change. ये कह रही है कि आई who have lost, मैं वह महिला हूं, वह स्त्री हूं, who have lost my way, मैं वह स्त्री हूं जिसने अपना रास्ता खो दिया है। एंड बेग नाउ, और बेग का मतलब होता है प्रार्थना करना, बेग का मतलब होता है भीख मांगना। एज एट स्ट्रेंजर्स डोर, मैं वह महिला हूं जो अपना रास्ता भूल चुकी है, जो प्रेम पथ को भूल चुकी है, जो स्नेह पथ को भूल चुकी है। एंड बेग नाउ, और आज स्ट्रेंजर्स, अपरिचित, अनजान, जिसको मैं जानती नहीं हूं, उसके दरवाजे पे मैं प्रेम की दुहाई मांग रही हूं। मैं अनजान लोगों के दरवाजे पे, अनजान लोगों के घर पे, घर से प्रेम पाने की कोशिश कर रही हूं, स्नेह पाने की कोशिश कर रही हूं। वही प्रेम और वही स्नेह जो कभी दादी मुझ पे बरसाती थी। At least in a small change, इस छोटे से परिवर्तन के कारण, मेरी दादी की मृत्यु के कारण अब मेरे जीवन में प्यार स्नेह नहीं रहा। अब मुझ पे ना कोई प्रेम की वर्षा करता है, ना कोई स्नेह की वर्षा करता है, और मैं उसी निस्वार्थ प्रेम और निस्वार्थ स्नेह की आशा में अजनबियों के घर पे प्रेम की दुहाई मांगती हूँ, लेकिन मुझे वो उस प्रेम की प्राप्ति नहीं होती है। अर्थात कमला दास कह रही हैं कि जब ये अपने दादी के साथ रहती थी तो इनकी दादी इनसे बहुत प्रेम करती थी, बहुत स्नेह करती थी, बहुत दुलार करती थी। लेकिन एक बार जब दादी की मृत्यु हो गई ना तो इनके जीवन से प्रेम, दुलार सब समाप्त हो गया और आज ये उसी प्रेम को पाने के लिए अजनबियों के घर भटक रही हैं, लेकिन वह निस्वार्थ प्रेम, वह निस्वार्थ स्नेह और दुलार इनको मिल नहीं पा रहा है। बच्चों, यदि आपको यह कविता अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों से भी कहें कि वे भी सुनें, वे भी लाइक करें, वे भी सब्सक्राइब करें। और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलिए जय हिंद। नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग बारह की पोएट्री My Grandmother's House की समरी। जी, वर्ग बारह की पोएट्री My Grandmother's House की समरी। बच्चों, इस समरी को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि इस समरी को आप एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार अपने अभ्यास पुस्तिका में लिखने की कोशिश करेंगे। ऐसा करने से आपकी प्रिपरेशन, आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी और आप इस समरी को अपनी परीक्षा में बेहतरीन ढंग से लिख पाएंगे और अच्छे अंक ला पाएंगे। तो आइए बच्चों, इस समरी की शुरुआत करते हैं। बच्चों, लिखा हुआ है कि My Grandmother's House is a very lovely poem, यानी My Grandmother's House एक बहुत ही लवली, बहुत ही प्यारी सी कविता है, रिटन बाय कमला दास, जिसको कमला दास ने लिखा है। कहने का मतलब है My Grandmother's House एक बहुत ही प्यारी सी कविता है जिसको कमला दास ने लिखा है। It is an autobiographical poem. यह जो कविता है ना, कमला दास ने अपने बारे में स्वयं लिखा है, इसलिए इसको ऑटोबायोग्राफिकल पोएम कहते हैं। इन this poem, याद रखेंगे, in this poem the poetess remembers, यानी इस कविता में कवयित्री याद करती हैं the happy days, उन हैप्पी डेज को, उन खुशी के दिनों को, स्पेंट, जो कमला दास ने बिताया है, in the company of her grandmother, अपनी दादी की संगति में, अपनी ग्रैंड मदर के साथ, इन हर फैमिली होम, अपने पारिवारिक घर में। बच्चों, कहने का मतलब है कि इस कविता में कमला दास उन हैप्पी डेज को याद करती हैं जो ये अपनी ग्रैंड मदर के साथ उनके घर में गुजारी हैं या बिताई हैं। The poetess says, कवयित्री कहती हैं, that the house was an abode of love. कवयित्री कहती हैं कि वह घर जो था ना, वहाँ पे प्रेम का वास था, एबोर्ड ऑफ लव, वहाँ पे प्रेम का वास था, वहाँ पे स्नेह का वास था, वहाँ पे दुलार का वास था। She enjoyed unrestrained freedom there. She enjoyed unrestrained freedom there. Kamala Das वहाँ पे अनियंत्रित आज़ादी को एंजॉय करती थी, वहाँ पे कोई रोक टोक नहीं थी बच्चों, इन पे कोई बंदिश नहीं थी। Her grandmother showered her love and affection on her. इनकी ग्रैंड मदर, कमला दास की ग्रैंड मदर, इन पर प्रेम, लाड़, दुलार और स्नेह की वर्षा कराती थी। But after the death of her grandmother, लेकिन ग्रैंड मदर की मृत्यु के बाद the house looks deserted, कह रही है कमला दास कि ग्रैंड मदर की मृत्यु के बाद the house looks deserted, अब वही घर वीराना सा लगता है, वीरान लगता है, सुनसान दिखता है। Wild animals move here and there, जंगली जानवर इधर उधर घूमते हैं, अब उस घर में सांप घूमते हैं। She wishes to go there, Kamala Das फिर से वहां जाना चाहती हैं, बट सून रियलाइजेस, लेकिन शीघ्र ही महसूस करती हैं, that her grandmother would not be there to welcome her. बच्चों, कमला दास वहां पे फिर से जाना चाहती हैं, लेकिन इनको तुरंत यह रियलाइज होता है या एहसास होता है कि अब उनकी ग्रैंड मदर उनकी welcome के लिए वहां पे नहीं होंगी। तो जब यह रियलाइजेशन होता है, she feels lonely, वह अकेला महसूस करने लगती हैं, फ्रस्ट्रेटेड, वह निराश हो जाती हैं, वह कुंठित हो जाती हैं, एंड बिकम सैड, और बहुत उदास हो जाती हैं। बच्चों, कहने का मतलब है कि ये जो My Grandmother's House नामक कविता है, यह एक सुंदर सी कविता है जिसको कमला दास ने लिखा है। यह एक ऑटोबायोग्राफिकल पोएम है। यहाँ पे कवयित्री उन हैप्पी डेज को याद करती हैं जो अपनी ग्रैंड मदर के साथ इन्होंने उनके घर पे गुजारा है। कवयित्री कहती हैं कि वह घर, उस घर में शांति और प्रेम का वास था। She enjoyed unrestrained freedom there, वह वहाँ पे अनियंत्रित आज़ादी को एंजॉय करती थी। हर ग्रैंड मदर, उनकी ग्रैंड मदर उन पे प्रेम और स्नेह की वर्षा कराती थी, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद अब वह घर, वह घर वीरान हो गया है, सुनसान हो गया है। Wild animals move here and there, इधर उधर जंगली जानवर घूम रहे हैं, या फिर से वहाँ पे जाना चाहती हैं, लेकिन तुरंत महसूस करती हैं कि अब उनकी दादी इनको welcome करने के लिए वहाँ पे नहीं होंगी। तब यह लोनली फील करती हैं, अकेला महसूस करती हैं, फ्रस्ट्रेटेड, निराश महसूस करती हैं, एंड बिकम सैड, और ये उदास हो जाती हैं। बच्चों, ये रही My Grandmother's House की समरी। आप इसको बेहतरीन ढंग से प्रिपेयर करें ताकि आपको परीक्षा में अच्छे अंक आएं। Thank you. इसी के साथ यह वीडियो समाप्त हुआ। जय हिंद। नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज हम लेकर के आए हैं वर्ग बारहवीं से My Grandmother's House. जी, वर्ग बारहवीं से My Grandmother's House के चुनिंदा वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न एवं उनके उत्तर। तो बच्चों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि मेरे यूट्यूब चैनल पे आप My Grandmother's House की जो लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो है उसको एक दो बार अवश्य देख लें। एक दो बार देखने के बाद ही इस वीडियो को देखें। अ, ऐसा करने से आपको बहुत लाभ होगा। आप जो प्रश्न आज की वीडियो में आपको बताए जाएंगे, इन प्रश्नों के अतिरिक्त भी यदि परीक्षा में कुछ आएगा तो आप उसको, आप उसके उत्तर दे पाएंगे। तो बच्चों, इस वीडियो को देखने से पहले आप उस वीडियो को अवश्य देख लें। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत होती है क्वेश्चन नंबर एक से। My Grandmother's House has been composed by. बच्चों, आपको बताना है कि My Grandmother's House नामक कविता निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? के के एन दारूवाला के द्वारा, डी एच लॉरेंस के द्वारा, सी कमला दास के द्वारा, डी टी एस इलियट के द्वारा। आपका सही जवाब होगा बच्चों Kamala Das. My Grandmother's House has been composed by Kamala Das.
My Grandmother's House नामक कविता कमला दास के द्वारा लिखी गई है। आइए देखते हैं बच्चों प्रश्न नंबर दो, Kamala Das is an American poetess, African poetess, Indian poetess, none of these. तो बच्चों आपको बताना है कि कमला दास अमेरिकन कवि हैं, अफ्रीकन कवयित्री हैं, भारतीय कवयित्री हैं या इनमें से कहीं की नहीं है। तो आपका सही जवाब होगा option C, Kamala Das is an Indian poetess. Kamala Das एक भारतीय कवयित्री हैं। तो आप पढ़ेंगे Kamala Das is an Indian poetess. प्रश्न संख्या तीन है, Kamala Das was short listed for the खाली स्थान फॉर लिटरेचर। आपको बताना है कि कमला दास को निम्न में से किस पुरस्कार के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया था? नोबेल प्राइज के लिए, पुलित्जर प्राइज के लिए, साहित्य अकेडमी के लिए, इनमें से किसी के लिए नहीं। आपका सही जवाब होगा बच्चों ऑप्शन ए, नोबेल प्राइज। जी, Kamala Das was short listed for the Nobel Prize for literature. बच्चों साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार हेतु कमला दास को शॉर्टलिस्ट किया गया था। यद्यपि कमला दास को यह पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ था, लेकिन आप याद रखेंगे कि कमला दास को साहित्य के नोबेल के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। तो इसको पढ़ेंगे, Kamala Das was shortlisted for the Nobel Prize for literature. बच्चों इस प्रश्न को घुमा फिरा करके भी आपसे पूछा जा सकता है। आपसे पूछेगा कि कमला दास को नोबेल प्राइज के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, तो वह जो नोबेल प्राइज था ना वह किस क्षेत्र के लिए था? तो आपका जवाब होगा लिटरेचर के क्षेत्र के लिए था। तो यहाँ पे गौर करें, Kamala Das was shortlisted for the Nobel Prize for literature, अर्थात कमला दास को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल दिए जाने के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, लेकिन यह पुरस्कार इनको नहीं प्राप्त हो सका था। नंबर चार कहता है कमला दास रिमेम्बर्स हर, यानी कमला दास निम्न में से किसको याद करती हैं? Who is dead now, जो अब नहीं है, जिनकी अब मृत्यु हो गई है। यानी कमला दास निम्न में से किसको याद करती हैं? ग्रैंड मदर को, ग्रैंडफादर को, अंकल को, आंट को। तो आपका सही जवाब होगा बच्चों option A, grandmother. Kamala Das remembers her grandmother who is dead now. Kamala Das अपनी ग्रैंड मदर को याद करती हैं जो अब दुनिया में नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए सही होगा, Kamala Das remembers her grandmother who is dead now. Question number five है, Kamala Das has earned a respectable place, यानी कमला दास को एक सम्मानित स्थान प्राप्त है। रेस्पेक्टेबल प्लेस, सम्मानित स्थान। बच्चों कमला दास को एक सम्मानित स्थान प्राप्त है इन बोथ इंग्लिश एंड खाली स्थान लिटरेचर। आपको बताना है कि अंग्रेजी के साथ साथ निम्न में से किस साहित्य में कमला दास को एक सम्मानित स्थान प्राप्त है? तमिल में, मलयालम में, भोजपुरी में, हिंदी में। आपका सही जवाब होगा बच्चों ऑप्शन बी मलयालम। याद रखिएगा कि कमला दास को अंग्रेजी के साथ साथ मलयालम साहित्य में भी एक रेस्पेक्टेबल प्लेस, एक सम्मानित स्थान प्राप्त है। तो इसको पढ़ेंगे, Kamala Das has earned a respectable place in both English and Malayalam literature.
क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछता है बच्चों, who used to live with her grandmother. आपको बताना है कि निम्न में से कौन अपनी ग्रैंड मदर के साथ, अपनी ग्रैंड मदर के साथ रहती थी। इंदिरा गांधी रहती थी, सरोजिनी नायडू रहती थी, कमला दास रहती थी या नॉन ऑफ this. तो बच्चों आपके टेक्स्ट बुक में जो कविता है जिसका नाम है the Grandmother's House, उसके हिसाब से कमला दास जो थी ना, कमला दास ये अपनी ग्रैंड मदर के साथ रहती थी। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही जवाब होगा कि who used to live with her grandmother, तो आप कहेंगे Kamala Das used to live with her grandmother. Question number seven कहता है बच्चों कि who used to shower love on Kamala Das. आपको बताना है कि निम्न में से कौन कमला दास पे प्रेम की वारिस करता था। आंट उनकी चाची करती थी, ग्रैंडफादर दादाजी करते थे, ग्रैंड मदर करती थी या नॉन ऑफ these. तो आपका सही जवाब होगा बच्चों ग्रैंड मदर, यानी grandmother used to shower love on Kamala Das, यानी कमला दास पे कोई और नहीं बल्कि उनकी ग्रैंड मदर प्रेम की वर्षा करती थी। क्वेश्चन नंबर एट पूछता है बच्चों कि after the death of a grandmother, यानी ग्रैंड मदर की मृत्यु के बाद are seen in the house, उस घर में क्या देखे जा रहे हैं? रैट्स देखे जा रहे हैं, स्कॉर्पियंस देखे जा रहे हैं, स्नेक्स देखे जा रहे हैं या नॉन ऑफ these. आपका सही जवाब होगा बच्चों option C, after the death of her grandmother, यानी ग्रैंड मदर की मृत्यु के बाद उस घर में स्नेक्स आर सीन, सांप देखे जाते हैं। क्या देखे जा रहे हैं बच्चों? सांप। याद रखिएगा कि ग्रैंड मदर की मृत्यु के बाद कमला दास जिस घर में रहती थी ना, उस घर में अब स्नेक्स देखे जाते हैं, सांप देखे जाते हैं। तो इसको पढ़ेंगे after the death of her grandmother snakes are seen in the house. Number नौ, नौ है बच्चों, Kamala Das wished to peep through, यानी कमला दास फिर से झांकना चाहती हैं विंडो ऑफ the house, घर की खिड़की से, डोर ऑफ the house, घर के दरवाजे से, back door of the house, घर के पिछले दरवाजे से, या इनमें से कहीं से नहीं। तो आपका सही जवाब होगा option A window. Kamala Das wished to peep through the window of the house, वो घर की खिड़की से फिर से झांकना चाहती हैं, देखना चाहती हैं। नंबर दस कह रहा है बच्चों, she noticed a behind the door of the bedroom. आपको बताना है कि कमला दास अपने बेडरूम के behind the door of the bedroom, bedroom के दरवाजे के पीछे निम्न में से क्या देखती हैं? स्नेक देखती हैं, कैट देखती हैं, डॉग देखती हैं, रैबिट देखती हैं। आपका सही जवाब होगा option C dog. She noticed a dog behind the door of the bedroom, वह बेडरूम के डोर के पीछे एक कुत्ते को देखती हैं, इसलिए ऑप्शन सी सही होगा, आप उसको कहेंगे डॉग। नंबर इलेवन है बच्चों, the poetess in My Grandmother's House begs at खाली स्थान डोर्स, यानी My Grandmother's House में जो पोएटेस हैं, जो कवयित्री हैं, जिनका नाम है कमला दास, वह कहाँ पे प्रेम की भीख मांगती हैं? एनिमीज, शत्रु के दरवाजे पर, फ्रेंड्स, दोस्त के दरवाजे पर, स्ट्रेंजर्स, अपरिचितों अजनबियों के दरवाजे पे, या इनमें से कहीं नहीं। एक बार फिर से ऑप्शन सी सही होगा, the poetess in My Grandmother's House begs at strangers doors, अजनबियों अपरिचितों के दरवाजे पे वह प्रेम की मांग करती हैं।
नंबर ट्वेल्व है बच्चों, the house went into silence due to the death of the, यानी वह घर जहां पे कमला दास रहती थी वेंट इनटू साइलेंस, वहां पे सन्नाटा छा गया है, वहां पे चुप्पी छा गई है, due to the death of the, यानी मैन की किसी पुरुष की मृत्यु से, वुमन किसी औरत की मृत्यु से, गर्ल किसी लड़की की मृत्यु से, या इनमें से किसी की मृत्यु से नहीं। आपको बताना है नंबर बारह में कि जिस घर में कमला दास रहती थी ना, किसकी मृत्यु के बाद वहां पे सन्नाटा छा गया है। तो इसका सही जवाब होगा बच्चों ऑप्शन बी वुमन। चूंकि इनकी जो ग्रैंड मदर थी ना वह वुमन थी, तो उस वुमन की मृत्यु के बाद, उस स्त्री की मृत्यु के बाद उस घर में सन्नाटा छा गया है, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा। The house went into silence due to the death of the woman. Number तेरह है बच्चों, there is a house where I once received love is a line from. बच्चों आपको बताना है कि यह पंक्ति निम्न में से किस कविता से ली गई है। There is a house where I once received love, यानी ये घर था जहां कभी मुझे ढेरों प्रेम मिलता था। यह जो पंक्ति है ना निम्न में से किस कविता से ली गई है? स्नेक से ली गई है, मैकाबिटी से ली गई है, My Grandmother's House से ली गई है, द सोल्जर से ली गई है। तो आपका सही जवाब होगा बच्चों option C, my grandmother's house. Ji, there is a house where I once received love, यह My Grandmother's House नामक कविता से ली गई है। नंबर फोर्टीन कहता है I who lost my way and beg now at strangers door is a line from. आपको बताना है कि यह पंक्ति कि I who lost my way and beg now at strangers door, यानी मैं जो अब रास्ता भूल चुकी हूँ, यानी मैं जिसका रास्ता अब बदल गया है और अब अपने घर नहीं अपरिचितों के घर पे प्रेम ढूंढ रही हूँ, यह जो कविता है, यह जो पंक्ति है ना किस कविता से ली गई है? एक बार फिर से ऑप्शन सी सही होगा, My Grandmother's House. तो इसको पढ़ेंगे, I who lost my way and beg now at strangers door is a line from my grandmother's house. और अंतिम क्वेश्चन है बच्चों कि yes Allah is a volume of verse of, आपको बताना है कि यस अल्लाह यह जो बच्चों वॉल्यूम ऑफ वर्स है ना, यह किसकी रचना है? कमला दास की है, टी एस इलियट की है, जॉन डन की है, जॉन किट्स की है। आपका सही जवाब होगा option A Kamala Das. Yes Allah is a volume of verse of Kamala Das, यह कमला दास की रचना है जिसका नाम है यस अल्लाह। बच्चों इसी के साथ ही यह वीडियो समाप्त हुआ, लेकिन एक बात कहना चाहूँगा बच्चों, आप बार-बार इस वीडियो को देखें, सभी प्रश्नों के उत्तर को समझने की कोशिश करें ताकि परीक्षा में आपसे कोई चूक न हो और आप बेहतर अंक से परीक्षा पास करें। इसी उम्मीद के साथ जय हिंद।